देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है, पढ़ते हैं इसको। One card is drawn from a well shuffled deck of 52 cards, calculate the probability that the card will be. ठीक है, 52 कार्ड्स होते हैं डेक ऑफ कार्ड्स, यानी ताश की गड्डी में बावन पत्ते होते हैं, उनमें से कोई एक पत्ता निकाला जाता है, तो उनमें से बताइए कि बी एन एस, क्या वो एक एस कार्ड है, नॉट बी एन एस, और या फिर वो एक एस कार्ड नहीं है। पहली बात तो हमारे पास एस कार्ड होते कितने हैं, बावन पत्तों में। टोटल पत्ते कितने हमारे पास, बावन। तो बावन पत्ते हमारे टोटल आउटकम्स कितने हो गए, 52। ये बात तो क्लियर है, है ना। तो टोटल हमारे पास टोटल कार्ड्स कितने हैं, 52। तो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, ठीक है, विल बी 52, 52 ही होंगे जब कार्ड हमारे इतने हैं तो। अब पॉइंट नंबर वन के लिए बात करते हैं, बी एन एस, वो क्या करा है कि एक एस कार्ड हो। अब एस कार्ड कौन सा होता है, एस कार्ड होता है जिसपे ए छपा होता है, है ना, जिस पत्ते पे हमारा ए प्रिंटेड होता है वो हमारा एस कार्ड होता है। और एस कार्ड कितने होते हैं हमारे इस पूरे गड्डी के अंदर, ठीक है, तो फोर होते हैं, फोर होते हैं ना, पता है ना, बी एन एस, ठीक है। So possible, possible outcomes for an ace card, possible outcome क्या होंगे एस कार्ड के लिए, भाई ए होगा, ए होगा, ए होगा, ए होगा, कहने का मतलब चार ए होंगे। कैसे कैसे होंगे ये चारों ए? एक तो हमारा डायमंड शेप होगा, है ना, डायमंड शेप का होगा, क्लियर। दूसरा हमारा हार्ट शेप का होगा, हार्ट शेप का, ठीक है। दो रेड होते हैं और दो ब्लैक होंगे। ब्लैक में कौन कौन से होंगे, एक तो क्लब होगा, ठीक है, एक क्लब होगा और एक, एक होगा हमारा स्पेड, एक स्पेड कार्ड होगा, है ना, जिसे हम हुक्म का इक्का कहते हैं, तो एक हुक्म होगा। तो इस तरीके से हमारे चार कार्ड होंगे। टोटल नंबर कितने हो गए, फोर कार्ड। तो टोटल पॉसिबल आउटकम कितने हो गए, total possible outcome for an ace card, for an ace card के लिए कितने हो गए, चार हो गए। तो probability of ace card, एस कार्ड की probability क्या होगी हमारे पास? फोर अपॉन फिफ्टी टू। तो ये क्या कटेगा, चार से एक बार कटेगा, चार से तेरह बार कटेगा, तेरह चौका बावन होते हैं क्योंकि, तो वन अपॉन थर्टीन। तो वन अपॉन थर्टीन probability आ गई हमारी पॉइंट नंबर वन, यानी कि फर्स्ट पॉइंट की। चलिए आगे बात करते हैं सेकंड पॉइंट के लिए। देखिए सेकंड पॉइंट में अगर हम क्या बोल रहे हैं वो हमसे सेकंड पॉइंट के लिए बोल रहे हैं not be an ace card, कि एस कार्ड ना हो। तो अब बताइए, देखो सामने रखे हैं आपके एस कार्ड, एस कार्ड सामने रखे हैं, कितने हैं? चार हैं। टोटल कार्ड कितने हैं? फिफ्टी टू। अब चार को माइनस कर दोगे फिफ्टी टू से, यानी हटा दो इन कार्डों को, भाई इनकी बात नहीं हो रही है, ठीक है। तो for second not be a ace card, not be a ace card. तो after removing the ace card from the deck of deck of cards, remaining cards is forty eight, ठीक है। तो रिमेनिंग पॉसिबल हमारे पास क्या होंगे, possible outcomes after removing removing an ace card, ace card, ace card को अगर हम हटा दें, एस कार्ड चार होते हैं, तो बावन में से आप चार को माइनस कर देंगे बेटा, कितने बचेंगे? फोर्टी एट बचेंगे। तो forty eight cards is the probability, मतलब हमारे लिए probability के लिए जो पॉसिबल आउटकम्स होंगे, तो पॉसिबल आउटकम्स कितने हो जाएंगे? फोर्टी एट, ठीक है। तो probability of not, not an ace card, not an ace card के लिए क्या probability हो जाएगी? फोर्टी एट अपॉन फिफ्टी टू। अब फोर्टी एट को जब डिवाइड करोगे आप चार से तो कटेगा कितने? बारह बार, इसको काटेंगे तेरह बार, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। तो क्या आ गई बेटे हमारी probability? ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, और यहाँ पे क्या आई? वन अपॉन थर्टीन। तो ये दो probability हमारी निकल के आ गई, ठीक है। One upon thirteen, twelve upon thirteen. Match कराओ जरा, किससे मैच कर रहा है? एक ही ऑप्शन दिख रहा है मुझे, option number A. Option number A से मैच कर रहा है ये आंसर, तो हमारा option number A right answer होगा। क्लियर है, है ना? समझ आया? इजी क्वेश्चन था।